बहुचर्चित चारा घोटाला मामले में 17 अप्रैल को राजद सुप्रीमो Lalu Yadav को जमानत मिल गई। हालांकि बेल मिलने के बाद भी Lalu Yadav की मुश्किलें बिल्कुल खत्म नहीं हो गई है। सीबीआई इस मामले को लेकर जल्द ही सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकती है। बता दें कि तकरीबन 25 साल पहले हुए चारा घोटाला मामले में खुलासे और इसमें Lalu Yadav का नाम जुड़ने की कहानी काफ़ी दिलचस्प है। चारा घोटाला मामले में Lalu Yadav को उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर साल 2017 तक छः बार जेल जाना पड़ा। ऐसे में जमानत मिलने के बाद फिर से Lalu Yadav के कैद में जाने को लेकर तलवार लटक रही है। kya tha chara ghotala? चारा घोटाला का मामला जानवरों के लिए भेजे जाने वाले चारे से जुड़ा था। दरअसल पशुओं के लिए चारे के लिए सचिवालय से पहले बजट के तहत ही आवंटन आदेश बन जाता था और ये जारी भी हो जाता था, लेकिन आदेश फाइल के बाहर नहीं आ पाता था। इसके बाद आवंटन करने वाले अफसर उसी जगह पर एक और आदेश निकालकर इसमें हजारों लाखों रुपए की जगह करोड़ों रुपए की राशि भरकर पैसा निकाल लेते थे। इसमें सिग्नेचर भी पिछले आदेश जारी करने वाले अफसर का ही होता था। इसके बाद पुराने आवंटन आदेश के नंबर को नए आवंटन पर चढ़ा दिया जाता था। ट्रेजरी से घालमेल के बाद अफसर इस बिल को पास करवा लेते थे। इस तरह से लंबे समय तक हजार करोड़ रुपए का घोटाला होता रहा। कैसे हुआ इस मामले का खुलासा? बता दें कि कई सालों तक इस मामले में सब कुछ ठीक चलता रहा। हालांकि उन्नीस सौ छियानवे में बिहार सरकार के अफसर अमित खरे ने उस समय के वित्त आयुक्त वी एस दुबे के कहने पर एफआईआर दर्ज कराई। बताया जाता है कि पटना मुख्य सचिवालय में वित्त आयुक्त सरकारी चिट्ठियां निपटा रहे थे, तभी कमरे में एक दक्षिणी भारतीय आए थे। उसके साथ प्रिंसिपल ऑडिटर जनरल भी मौजूद थे, साथ में दो अफसर भी वहां पर मौजूद थे। इस दौरान वित्त आयुक्त ने एक कागज पर साइन कर नीचे गिरा दिया। इस दौरान प्रिंसिपल एजी ने उस कागज को नीचे गिरता देख और पूछा कि जिसे वित्त सचिव ने नीचे गिराया है उसे पढ़कर देखें। आमतौर पर ये सवाल सामान्य थे, लेकिन इस कागज को पढ़कर वित्त सचिव आश्चर्यचकित हो गए। बताया जाता है कि इसी कागज को खंगालने के बाद चारा घोटाले का खुलासा हुआ था। दरअसल इसके बाद वित्त आयुक्त ने बिहार के सभी डीएम से जिले के सरकारी खजाने से निकाले जा रहे पैसों का ब्यौरा मांगा। इस दौरान चाईबासा के सरकारी खजाने के जांच के दौरान उन्हें पता चला कि जिला पशुपालन विभाग ने एक बार 10 करोड़ रुपए और एक बार 9 करोड़ रुपए निकाले हैं और उनकी डिटेल्स नहीं दी गई। जब उनसे विभाग ने डिटेल मांगी तो उन्होंने कोई डिटेल नहीं दी। इसके बाद उन्होंने जांच शुरू की तो सामने आया कि चारा खरीद की पेमेंट के लिए 10 लाख रुपए के कई ऐसे फर्जी बिल बनाए गए थे जिसमें 10 लाख रुपए से कम का भुगतान दिया गया। दरअसल 10 लाख रुपए से ज़्यादा के भुगतान पर कई बार जरूरी दस्तावेज दिखाने होते थे, इसलिए बिल 10 लाख रुपए से कम के थे। ज़्यादातर भुगतान उन कंपनियों के नाम पर किए गए थे जो कि थे ही नहीं। इसके बाद कई जिलों से फर्जी बिलों के जरिए करोड़ों रुपए की राशि निकालने का खुलासा होने लगा। इसके बाद मार्च उन्नीस में ही इस मामले की जांच सीबीआई को सौंपी गई। घोटाले में सामने आया कि ये सब कागज पर ही दस्तावेजों में पता चला, जिन नंबर वाली गाड़ियों से पशुओं की ढुलाई हुई वो कोई चौपहिया या बड़े वाहन नहीं थे, बल्कि दोपहिया वाहन और स्कूटर थे। बताया जाता है कि उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे में पशुपालन विभाग का बजट उनसठ करोड़ दस लाख रुपए का था, लेकिन घोटालेबाजों ने इस दौरान एक सौ उनतीस करोड़ बेरासी लाख रुपए निकाल लिए। पटना हाईकोर्ट ने दिया सीबीआई जांच का आदेश। इस मामले का खुलासा होने के बाद पटना हाईकोर्ट ने सीबीआई जांच का आदेश दिया। उस समय Lalu Yadav ही मुख्यमंत्री थे। पहले तो बिहार सरकार ने इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एसपीएल दाखिल कर सीबीआई जांच की खिलाफत की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट की मॉनिटरिंग में जांच करने के लिए कहा। इस मामले में जांच शुरू हुई तो खुद लालू प्रसाद यादव नामजद आरोपी हुए। सीबीआई ने इस बड़े घोटाले में साठ ट्रक से ज़्यादा दस्तावेज जुटाए। करीब ग्यारह करोड़ पत्रों की फोटो कॉपी हुई। कुल चौंसठ मामले दर्ज हुए और नौ सौ उन्यासी अभियुक्त बने। एजेंसी ने आठ हज़ार से ज़्यादा गवाह बनाए। चार सौ से ज़्यादा सीबीआई अफसरों ने मामले की जांच की और पचास से ज़्यादा जज इस मामले की सुनवाई कर चुके हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। पटना हाईकोर्ट ने इस मामले में सात मार्च उन्नीस सौ छियानवे को सीबीआई को जांच सौंपते समय टिप्पणी की थी कि रोम जलता रहा, नीरो बंसी बजता रहा, वही हाल बिहार का है। खैर, इस मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके साथ ही इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो आप हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें।